दोस्तों, अब आपको अच्छे से समझ आ गया होगा कोरोना वाइरस का खत्रा दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी अबादी वाले देश भारत पर मंड़ा रहा है भारत, चीन, इटली, इरान, अमेरिका की तरह दिन भर दिन कोरोना की गिरफ्त में आ रहा है प्रधान मंत्री के आहवान पर जनता कर्फ्यू तो आपने सक्सेस्फुल बना दिया लेकिन कोरोना वाइरस के खिलाफ लड़ाई अभी खतम नहीं बलकि शुरू हुई है देश की राजधानी दिल्ली समेत काफी सारे राज्यों में 31 मार्ज तक लोगडाउन अनाउंस किया गया है वहीं सिचुवेशन से निपटने के लिए देश के काफी शहरों में धारा 1-44 यानि की कर्फ्यू भी लगाया गया है क्या फर्क है लोगडाउन और कर्फ्यू में? एक जिमेदार नागरिक होने के नाते ये आपके responsibility है कि आप इनका अंदर समझे ये जानना बस इसलिए जरूरी नहीं कि आप अपने आपको कोर्णा से सुरक्षत रख सके और देश सेवा में सहयोग कर सके बलकि ये जानना इसलिए भी जरूरी है ताकि आप कोई कानून ना तोड़े और हो सकता है जानकारी के अभाव में आप कुछ ऐसा कर बैठे कि पुलिस आपको गिरफतार कर ले या भारी जुर्माना लगा दे और आपकी मुसिबत और बढ़ जाए आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट कोरोना के खिलाफ लडाई में थोड़ा सा योगदान आप मेरे चानल को सब्सक्राइब करके भी कर सकते हैं अब इतक कोरोना की अवेर्नेस पर 45 वीडियो बना चुकी हूँ जब भारत में एक भी केस नहीं आया था तब से और आपके सहयोग के बिना ये वीडियो बनाना बिल्कुल पॉसिबल नहीं है आपसे मोटिवेशन मिलता है अब जानते हैं कि कर्फ्यू क्या होता है कर्फ्यू आपने पहले भी सुना होगा जब कभी देश के किसी हिस्से में हिंसा बढ़ जाए जैसा हाल ही में दिल्ली में होए दंगों के दौरान हुआ था इंडियन पीनल कोड के CRPC, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड 1973 के तहत राइट, लूट, वॉलिंट प्रोटेस्ट, स्टोन पेल्टिंग जैसी हिंसा को काबू करने के लिए लगाया जाता है इसका सीधा मतलब ये होता है एक जगा पर तीन या तीन से जादा लोगों को इकठा होने के अनुमती नहीं होती इसके उलंगन पर जेल या फिर जुर्माना हो सकता है आपकी जानकारी के लिए बता दू कोरोना को स्प्रेड होने से बचाने के लिए 31 मार्च तक न्यू डेली में धार 144 लगाई हुई है दिल्ली से मिलते राज्यों से बॉडर सील कर दी गई है सभी नाशनल और इंटरनाशनल एरलाइन्स, ट्रेंज, मेट्रो, पब्लिक प्राइवेट बसे और वहिकल्स, ओला उबर कैब्स, ओटो रिक्षा सब बंद रहेंगी अब देख लेते हैं कि लॉगडाउन क्या होता है कोई भी अपात कालीन स्थीती जैसे अभी कोरोना वायरस के चलते बनी हुई है को हैंडल करने के लिए पूरे देश या फिर देश के किसी पर्टिकुलर हिस्से को लॉगडाउन किया जाता है इसमें भी आपको घर पे ही रहने की हिदायत दी जाती है हाला कि इसमें कर्फ्यू जैसी कड़ी सजा का प्रावधान नहीं होता लेकिन अगर आप सड़कों पर दिखें तो पुलिस आप से पूछताच ज़रूर करेगी कि आपका घर से बाहर निकलने का कारण क्या है या फिर कर्तव्य होता है अभी लॉकडाउन इसलिए किया जा रहा है ताकि लोग घरों से बाहर ना निकले और कोरोना वाइरस एक से दूसरे में आपते होए एक टाइम पर घर में से एक मेंबर या फिर दो या तीन दिनों में एक बार घर से बाहर निकलने की अनुमती दी जा सकती है भारत में राजिस्थान, उडिसा, पंजाब ने पूरी तरह से लॉकडाउन का एलान कर दिया है वही महाराश्टर लेकर गुजरात, हर्यानर के कुछ बड़े शहरों को बंद कर दिया गया है ऐसी संभावना जताई जा रही है कि केंद्र सरकार कोरोना से अपने देशवासियों को बचाने के लिए पूरे देश भर में लॉकडाउन की घोशना कर सकती है ऐसा ही लॉकडाउन अमेरिका में 9-11 के आतंग की हमले के बाद 3 दिनों तक देखा गया था दोस्तों आप जागरूप और जिम्मेदार नागरिक बनिये देश को आपके सहयोग के जरूरत है कोरोना के खिलाफ लडाई के लिए आपको किसी बॉर्डर पे नहीं जाना दुश्मनों के खिलाफ गोली नहीं चनानी बस घर पे ही तो बैटना है इतना तो हम कर ही सकते हैं और हाँ प्रीज मेरे चानल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर आपके कोई सवाल है तो आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम हैंडल दा आशिमा शो पे मेसेज करके पूछ सकते हैं तो चालो मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में